सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने Hindi YouTube channel tech online में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका जो सोलर पैनल होता है फ्रेंड्स, या कहें सोलर सिस्टम, उससे आप जो है ज़्यादा फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं या उसका भरपूर उपयोग आप कैसे कर सकते हैं या फिर उससे ज़्यादा आप बिजली का बिल कैसे बचा सकते हैं। तो इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे और देखेंगे कि कैसे आप बेस्ट जनरेशन प्राप्त करेंगे। तो कुछ मेरे पास टिप्स हैं, तो उनका यूज़ करके आप जो है आ, अपने जो सोलर प्लांट है या solar setup जो है उससे आप अच्छा जनरेशन प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक पे। तो सबसे पहले तो बात की जाए इन्वर्टर की फ्रेंड्स। तो अगर आप एक अच्छा solar setup चाह रहे हैं, अच्छा उससे जनरेशन चाह रहे हैं, तो आपको एक एमपीपीटी टेक्नोलॉजी का solar setup लेना चाहिए जिसमें कि पीसीओ मोड भी होना चाहिए। देखिए पीसीओ मोड फ्रेंड्स क्यों होना चाहिए, एमपीपीटी टेक्नोलॉजी तो आप सबको पता ही है कि जिसमें जो जनरेशन है आपको तीस परसेंट अधिक मिलता है। पी डब्ल्यू पी डब्ल्यू एम जो अपना इन्वर्टर टेक्नोलॉजी होता है, solar चार्ज कंट्रोल टेक्नोलॉजी होता है, तो उससे तीस परसेंट जो है जो एफिशिएंसी या कह लें जनरेशन हमको ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अगर आपका इन्वर्टर बेस्ट होगा तो आपको जनरेशन बेस्ट देखने को मिलेगा। तो पीसीयू मोड मैंने क्यों बताया फ्रेंड्स, देखिए पीसीयू मोड होता क्या है कि इसमें जब आ, आपका जो होता है सबसे पहले solar यूज़ होता है, फिर आपकी बैटरी यूज़ होती है, फिर उसके बाद वो ग्रिड को यूज़ करना स्टार्ट करता है। तो इसमें क्या होता है कि आपकी जो बिजली की बचत होती है फ्रेंड्स वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। सबसे पहले तो होता है क्या फ्रेंड्स कि आपका डेल अगर है, दिन है, तो वहाँ पे आपको जो आपका क्या कहते हैं जो लोड होता है वो आपका solar पे चलता है। फिर उसके बाद क्या होता है बैटरी पे चलता है और उसके बाद जो होता है आपका ग्रिड पे शिफ्ट होता है। तब तक आप I think आप काफ़ी अच्छा लोड वगैरह चला सकते होते हैं और आपका जो बिल है वो भी काफ़ी बच चुका होता है। फिर क्या होता है कनेक्ट वोल्टेज भी फ्रेंड्स उसमें आपको देखने मिल जाता है। अगर पीसीयू मोड है तो उसमें कनेक्ट वोल्टेज भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप कब आपको ग्रिड कनेक्ट करना है वो भी आप डिसाइड कर सकते हैं, जैसे कि आपका बैटरी बैकअप भी बना रहता है और आपका ग्रिड भी कनेक्ट हो जाता है। तो सबसे पहले आपका इन्वर्टर क्या होना चाहिए, एमपीपीटी टेक्नोलॉजी के साथ में होना चाहिए और जो होता है पीसीयू मोड उसमें होना चाहिए, तभी जाके आप बिजली की बचत कर पाएंगे। नहीं तो अगर हाइब्रिड टेक्नोलॉजी वगैरह है तो वो आपका ग्रिड ही यूज़ करता रहेगा और आपको manually off on off on करना पड़ेगा, सरदर्द ज़्यादा उसमें हो जाएगा। तो अगर आप एक अच्छा सिस्टम चाहते हैं तो पीसीयू ज़रूर लीजिएगा, भले ही पीडब्ल्यूएम या जैसा हो आपके पास, लेकिन उस इन्वर्टर में पीसीयू मोड होना चाहिए। फिर बात की जाए सेकेंड नंबर पे आ जाता है अपना वायर। देखिए सोलर पैनल आप कोई भी लीजिए, मोनोपर्क लीजिए, पॉलीक्रिस्टलाइन लीजिए, ऑल ब्लैक लीजिए, कोई भी लीजिए, लेकिन अगर आपको बेस्ट जनरेशन प्राप्त करना है तो आप उसमें जो है पर चार एम्पेयर, अगर चार एम्पेयर आपका सोलर पैनल निकाल रहा है, आउटपुट उस पर लिखा हुआ है, तो आपको एक एम एम का लगाना है। यानी कि अगर आपका जो solar setup है अगर उसमें सोलह एम्पेयर आपका आ रहा है तो आपको four square M M wire लगाना चाहिए। तो एम एम्पेयर के हिसाब से आप एम्पेयर गुणे या बटे चार आप कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, एक M M square M M और आपका वायर है तो चार एम्पियर तक का वो संभाल सकता है। तो एक सही वायर का भी आपको चुनाव करना चाहिए। डीसी केबल हो तो बहुत ही बेस्ट है, लेकिन आपका एसी केबल से भी काम चल जाता है, लेकिन डीसी केबल जो है solar के लिए काफ़ी बेस्ट रहता है अगर आपको अच्छी जनरेशन प्राप्त करनी है। फिर आ जाता है solar स्ट्रक्चर। अगर आपके सोलर पैनल से आपको अच्छी जनरेशन चाहिए तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको solar स्ट्रक्चर को मेंटेन करना पड़ेगा। जैसा कि आपने मेरी कई वीडियोस देखी होंगी वारी की, जिसमें मुझे उतना अच्छा जनरेशन देखने को नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड्स मैंने उसको चेक किया कि कितना क्या एंगल है, तो उसमें केवल दस डिग्री का ही एंगल होता है। तो वो एंगल आप कैसे निकालेंगे, आपको सिंपली गूगल मैप पे जाना है और वहाँ पे आपकी पिन टाइप करनी है आपको, और वहाँ पे जो आपको लैटिट्यूड दिखेगा, लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड, तो वहाँ पे आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कितने डिग्री का आपको लैटिट्यूड वहाँ पे देखने को मिलता है। तो उतनी डिग्री पे आपका जो पैनल हो जाए वो सेट हो जाएगा। तो पैनल एंगल काफ़ी ज़रूरी होता है फ्रेंड्स अगर आपको जनरेशन चाहिए तो। एक तो ये हो गया पैनल एंगल। फिर बात आती है बैटरी पे फ्रेंड्स। बैटरी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कंपोनेंट आपके लिए होता है, क्योंकि अगर बैटरी अच्छी नहीं है, आपकी फास्ट चार्जिंग वाली नहीं है, तो आप अच्छा जनरेशन प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप solar से अच्छा जनरेशन चाहते हैं तो आप लिथियम के साथ जा सकते हैं, या फिर आप कम से कम solar जो बैटरी है उसको ज़रूर लगाइए। उसको कहते हैं फ्रेंड्स सी टेन बैटरी। तो सी टेन बैटरी आपको ज़रूर लगाना है, क्योंकि सी ट्वेंटी बैटरी जो होती है फ्रेंड्स, जो इन्वर्टर बैटरी होती है, उनको आप केवल आप सेवन एम्पेयर से चार्ज कर सकते हैं, जबकि जो आपकी जो क्या कहते हैं solar बैटरी होती है उसको आप जस्ट डबल पंद्रह एम्पेयर से चार्ज और डिस्चार्ज कर सकते हैं। यानी कि जब आपकी चार्जिंग टाइम में आ, अगर आप चार्ज करेंगे तो आप पंद्रह एम्पेयर से चार्ज कर पाएंगे। जैसा कि मैंने मैं जो इस समय है गामा प्लस यूज़ कर रहा हूँ और माइक्रोटेक की बैटरी यूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड्स, लेकिन जो एम्पेयर है वो मैं उतना ज़्यादा सेट नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि अपनी बैटरी जो इन्वर्टर बैटरी है और उसको अगर ज़्यादा एम्पेयर से चार्ज आप कर सकते हैं, आप बीस पच्चीस एम्पेयर जितना एम्पेयर चाहें उतने एम्पेयर से चार्ज कर सकते हैं, लेकिन जो बैटरी है वो आपकी जल्दी ख़राब हो जाएगी, उसकी लाइफ जो होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी। तो इसलिए जो है आपको एक अच्छी बैटरी लगानी है उसमें, जिसमें हाई एम्पेयर से वो चार्ज हो जाए और हाई एम्पेयर से आप इसको डिस्चार्ज भी कर पाएँ। और आपको मैक्सिमम कैपेसिटी की लगानी चाहिए, बड़ी बैटरी आपको लगानी चाहिए, तभी जाके आप solar का यूज़ कर पाते हैं। जैसे कि मेरे केस में आप देखेंगे कि जो मैंने यहाँ पे 150 एच की बैटरी इंस्टॉल कर रखी है और 800 वाट के पैनल्स फ्रेंड्स मैंने इस पर लगा रखे हैं। लेकिन फ्रेंड्स होता क्या है कि जब अपना 800 वाट का जनरेशन होता है पूरे दिन में, तो अपनी बैटरी लगभग 12-1 बजे तक का फुल हो जाती है और उसके बाद जो है जो अपना जनरेशन होता है उसका वेस्टेज होने लगता है, जो ऊर्जा अपनी solar से एनर्जी आती है उसका वेस्टेज होना स्टार्ट हो जाता है और उतना अच्छा आपको बैकअप भी रात में देखने को नहीं मिलता है, जिससे कि आपको बिजली का बिल भी आना स्टार्ट हो जाता है।
तो आपको बड़ा बैटरी बैंक कम रखना चाहिए और ग्रिड चार्जिंग अगर हो सके तो आप डिसेबल करके रखिए, जिससे कि आपको और भी अच्छा जो जनरेशन है, जो बिजली के बिल में बचत है, वो भी अच्छा देखने को मिलेगा। तो अगर आपको अच्छा जनरेशन एक solar setup से चाहिए तो कुछ ये टिप्स आपको फॉलो करनी है। प्लस बैटरी आप जितनी बड़ी लगा पाएँ उतना ही बेस्ट रहेगा। अगर आप गामा प्लस यूज़र हैं तो आपको लगभग 300 एच तक की बैटरी को इंस्टॉल करना पड़ेगा। पैरेलली आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे कि आ, आपको रात में भी बैकअप मिलेगा और उतना कम आपको बिजली का बिल भी देना पड़ेगा। अगर आ, आप बड़ा बैटरी बैंक यूज़ करते हैं तब आप आ, जो है ग्रिड चार्जिंग को डिसेबल कर पाएंगे और अपने रात भर बिल जो है लोड चला पाएंगे। तो फ्रेंड्स, होपफुली आपको कुछ ये टिप्स अच्छी लगी होंगी। बाकी आ, अगर आपका कोई सुझाव है तो कमेंट में ज़रूर बताइए। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।